गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी में पाठ आठ कोयल पढ़ेंगे, जो कि एक कविता है। व्यक्ति के विकास में बोली की बड़ी महत्ता है। बाहरी दिखावे से नहीं, बोलने के अंदाज से किसी को परखा जाता है। इस कविता में कोयल से हमें यही प्रेरणा मिलती है। अब हम कविता पढ़ेंगे। काली काली कूकू करती, जो है डाली डाली फिरती। देखिए इसमें क्या बता रहे हैं, जो कवि हैं वो क्या कह रहे हैं कि काली काली किस कलर की है? किस किस रंग की है? काली काली। और कैसी आवाज़ करती है? कू कू करती है। काली काली कू कू करती, जो है डाली डाली फिरती। कहाँ कहाँ पे कूद रही है? डाली डाली पे फिरती है। कुछ अपने ही धुन में ऐठी, छिपी हरे पत्तों में बैठी। कुछ अपनी धुन में मतलब अपनी ही लगन में, अपनी ही मस्ती में, ऐठी मतलब इतराती हुई। कुछ अपनी धुन में ही ऐठी, अपनी ही धुन में, अपनी ही लगन में इतराती हुई कहाँ पे छिप के बैठी है? हरे पत्तों के बीच बैठी है। आगे, जो पंचम सुर में है गाती, वह ही है कोयल कहलाती। जब जाड़ा कम हो जाता है, सूरज थोड़ा गर्म आता है। जो पंचम सुर में गाती है, कोयल कैसे सुर में गाती है? पंचम सुर में, मतलब कि पाँच सुर निकलते हैं, पाँच सुर में गाती है और वही कोयल कहलाती है। उसके आगे क्या कह रहे हैं कि जब जाड़ा कम हो जाता है, जनवरी के बाद, फरवरी के बाद, जब फरवरी में थोड़ी बहुत ठंडी पड़ती है, जब थोड़ा जाड़ा पड़ता है, उतने टाइम क्या होता है, सूरज थोड़ा गर्म आता है। सर्दियों में देखिए धूप नहीं निकलती है, उसके बाद जब थोड़ी सर्दी कम होती है तो फिर धूप निकलती है। इसी वजह से बोल रहे हैं कि सूरज थोड़ा गर्म आता है। तब होता है समा निराला, जी को बहुत लुभाने वाला। पेड़ हरे सब हो जाते हैं, नए नए पत्ते पाते हैं। क्या बोल रहे हैं कि तब होता है समा निराला। समा मतलब दृश्य और निराला मतलब अजीब। उस समय का जो समय होता है वो बहुत निराला होता है। कैसा होता है? जी को बहुत ज़्यादा लुभाने वाला, आकर्षित करने वाला। पेड़ हरे सब हो जाते हैं, सारे पेड़ कैसे होते हैं? हरे हरे हो जाते हैं, क्योंकि उतने समय क्या होता है कि नए नए पत्ते निकलने लगते हैं। कितने ही फल और फलियों से, नई नई कोमल कलियों से, भली भांति वह लद जाते हैं, बड़े मनोहर दिखलाते हैं। कितने ही फल और फलियों से, क्या बात कर रहे हैं कि बहुत प्रकार के फल निकलते हैं, फलें निकलती हैं, जिनसे क्या होता है कि जो पौधे होते हैं उन नई नई कोमल कलियों से, कोमल मतलब मुलायम, मुलायम कलियों से लद जाते हैं। भली बात मतलब अच्छी तरह से वो लद जाते हैं, मतलब कि पूरे पेड़ पे फल, फलियाँ, नए नए पत्तियाँ, ये सारी चीज़ें दिखने लगती हैं। बड़े मनोहर दिखलाते हैं। कैसे दिखलाते हैं? वो जो सीन होता है, वो जो दृश्य होता है उतने समय का, कैसा होता है? बड़ा ही मनोहर होता है, बड़ा ही सुंदर होता है। आगे पढ़ेंगे।
रंग रंग के प्यारे प्यारे फूल फूल जाते हैं सारे। कैसे? रंग रंग के, मतलब कि अलग अलग कलर के, प्रत्येक कलर के प्यारे प्यारे मतलब सुंदर सुंदर फूल फूल जाते हैं सारे। किसकी बात करें? देखिए फूल फूल जाते हैं, इस फूल का अर्थ क्या है? खिल जाते हैं। जितने भी फूल होते हैं वो सब खिल जाते हैं। वहीं हवा बहने लगती है, दिशा महकने सब लगती है। क्या कह रहे हैं कि उसके जब हवा चलने लगती है, हवा बहने लगती है तो सारी दिशाएँ फूलों की सुगंध से महकने लगती हैं। तब वह मतवाली हो होकर झूम झूम डाली डाली पर। किसकी बात करें? कोयल की बात कर रहे हैं। कोयल के बारे में कह रहे हैं कि तब वह मतवाली मतलब मस्ती से भरे, मतलब मस्ती से पूरी भरी हुई है, हो करके झूम झूम डाली डाली पर, मतलब कि कूद कूद कर हर एक डाली पर कूद कूद कर बैठती है। अजब समा दिखला देती है, सबका मन अपना लेती है। सम मतलब क्या बताया था? दृश्य। अजब मतलब कि कुछ अनोखा, कुछ अलग टाइप का, कुछ अलग ही तरीके का। समा दिखला देती है, सबका मन अपना लेती है। जो सबका मन होता है उसको अपनी तरफ क्या कर लेती है? आकर्षित कर लेती है। बच्चों जब अपना मुंह खोलो तुम भी मीठी बोली बोलो, इत, इससे इतना सुख पाओगे सबके प्यारे बन जाओगे। अब देखिए लास्ट में कवि कवि इस कविता के माध्यम से बच्चों को क्या शिक्षा देना चाहते हैं? वो कह रहे हैं कि बच्चों जब अपना मुंह खोलो, जब भी आप किसी से बात करो तो कैसी बोली बोलनी चाहिए? मीठी बोली बोलनी चाहिए। इससे क्या होता है कि इससे इतना सुख पाओगे सबके प्यारे बन जाओगे। जब भी आप किसी से मीठा बोलोगे तो आप उसके प्यारे बन जाओगे और उसके बाद जब कोई आपको प्यार करेगा तो आपको क्या होगा? सुख की अनुभूति होगी। इसलिए कि जब भी आप किसी से भी बात करें आप अच्छा बोलें, प्यारा बोलें। Thank.